Hey guys welcome to MyOnlineCA मेरा नाम है देव्यश और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं cowin के ऊपर जो मैंने आपको पिछले वीडियो के अंदर रेज एन इशू के थ्रू अपने certificate के अंदर चेंज करने का बताया था, उसके अंदर ना एक नया ऑप्शन आया जो जो कि है Photo Id Number. इसका मतलब है अब आप अपने certificate के अंदर अपना Photo Id Number भी चेंज कर सकते हैं। अब यहाँ पे कुछ लोगों के एफ है, क्योंकि मेरे पास में कमेंट सेक्शन में आया था कि सर मैं क्या अपना पासपोर्ट नंबर डाल सकता हूँ aadhar card को चेंज करके। तो गाइस यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा जो ये करेक्शन का भी ऑप्शन आया है Photo Id Number, इसके अंदर आपको वही करेक्शन करना होगा जो आपने पहले डाला हुआ है। मतलब अगर आपने पहले आधार नंबर से रजिस्टर करा, करा रखा है तो अब जो आप Photo Id Number चेंज करना चाहते हैं वो बेसिकली आपको सिर्फ और सिर्फ aadhar card number ही डालना पड़ेगा। मतलब आप aadhar card से पासपोर्ट के अंदर यहाँ पे कन्वर्ट नहीं कर पाएंगे। सेम केस में अगर आपने pan card number डाला हुआ है तो आपको करेक्ट यहाँ पे pan card number ही यहाँ पे इंसर्ट करना पड़ेगा। उसके अलावा यहाँ पे कोई भी ऑप्शन नहीं है आपको। उसके अलावा कई लोगों को यहाँ पे ये प्रॉब्लम आ रही थी कि यहाँ पे मल्टीपल मोबाइल नंबर्स की प्रॉब्लम आ रही थी। जी हाँ, मल्टीपल मोबाइल नंबर रजिस्टर होने की। होता क्या था ना, आपने एक aadhar card से एक अकाउंट के अंदर रजिस्टर किया, सेम aadhar card को आपने दूसरे मोबाइल के अंदर भी रजिस्टर कर रखा है। उनको पता ही नहीं कि उनका aadhar card किसने यूज कर लिया, और जब वो अपने अकाउंट के अंदर चेक कर रहे हैं तो उनके सामने ये मैसेज आ रहा है कि ये आपका Aadhaar number has been registered by the multiple mobile number. अब गाइस इसका क्या सॉल्यूशन है? पहला सॉल्यूशन ये है, अगर आपको पता है कि कौन से मोबाइल नंबर के अंदर वो इंसर्ट हो रखा है, आपने किसी अपने फ्रेंड को दिया था, तो आप उनको बोलिए फटाफट उसकी प्रोफाइल के अंदर लॉगिन करे और उसके अंदर जो अकाउंट वो रजिस्टर करा रखा है उस मेंबर को वहां पे उसको डिलीट कर दे। उससे गाइस ये प्रॉब्लम यहाँ पे रिजॉल्व हो जाएगी। सेकंड थिंग, अगर मान लीजिए आपको पता ही नहीं है कि भाई किस मेरा जो aadhar card number है कि-, किसने अपने अकाउंट के अंदर रजिस्टर करा रखा है, तो आप क्या कर सकते हैं, सिंपली जो cowin का टेक्निकल सपोर्ट है उनको कॉल कर सकते हैं, या फिर cowin का जो सपोर्ट ईमेल आईडी है जो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उनको सिंपली आप मेल कीजिए और मेल कीजिए कि मेरा ये आधार नंबर है, ये मेरी बेनिफिशियरी आईडी है और मुझे आइडिया नहीं है कि ये किस अकाउंट के अंदर लिंक हो रखी है, तो प्लीज़ उसे आप यहाँ पे डीएक्टिवेट कर दीजिए। तो गाइस उससे ये आपकी वाली जो प्रॉब्लम है वो यहाँ पे रिजॉल्व हो जाएगी। तो guys hope you like this video, please subscribe our channel. अगर आपके कोई भी डाउट्स है कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर मेंशन कीजिए। Thank you guys, thank you very much.